A very good morning to all of you. आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel study for RAS and IAS के अंदर। आज का हमारा जो वीडियो है दिसंबर 2020 की अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी के ऊपर है। इसके तीन पार्ट हमने पढ़ लिए थे, जिसमें हमने अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, राष्ट्रीय परिदृश्य और समसामयिकी के कुछ छोटे जो बिंदु थे उनको हमने पढ़ा था। आज हम आर्थिक परिदृश्य पढ़ेंगे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इसका पार्ट है, तो इसको ज़रूर से आप पूरी वीडियो को देखिएगा and give the thumbs up if you like the video. So चलिए स्टार्ट करते हैं। आर्थिक परिदृश्य में पहला हमारा जो है वो है भूटान में रुपे कार्ड के दूसरे चरण का शुभारंभ। तो देखिए, भूटान के जो प्रधानमंत्री है डॉक्टर लोटे शेरिंग, उन्होंने संयुक्त रूप से जो है इसका सेकंड फेज़ जो है उसको लॉन्च किया है। इससे पहले आप जानेंगे तो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी जो हैं उन्होंने 2019 में रुपे कार्ड को वहाँ लॉन्च किया था। इससे होगा क्या कि जो भारत के नागरिक हैं, भूटान के जो नागरिक हैं भारत में एटीएम से एक लाख तथा पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल से 20 लाख रुपए तक का लेन देन जो है वो कर पाएंगे। तो इससे भूटान के लोगों को शिक्षा, स्वास्थ्य, तीर्थ यात्रा और पर्यटन के क्षेत्र में भुगतान करने की क्या होगी, सुविधा मिलेगी। तो ये जो रुपे कार्ड है, पहले तो इसको जारी करने वाली संस्था के बारे में भी हम जान लेते हैं, थोड़ा सा इकोनॉमिक का कंसेप्ट है। इसको एनपीसीआई ने जारी किया है, एनपीसीआई के द्वारा जो है इसका, इसको जारी किया गया है, तो ये थोड़ा ध्यान में रखने वाली बात है। अच्छा, फिर देखिए एक चीज़ और है इसमें कि भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो ने वर्ष 2021 में भूटान के एक उपग्रह यानी सैटेलाइट का प्रक्षेपण करेगा, जिसके लिए भूटान के चार युवा वैज्ञानिक जो हैं हमारे यहाँ भारत में आएंगे। ठीक है, तो भारत की जो नीति है अपने पड़ोसी देशों के साथ में, तो उसको उसको आप जानते ही होंगे, वो नीति का नाम है नेबर्स फर्स्ट। ठीक है, नेबर्स फर्स्ट। और अगर नॉर्थ ईस्ट के बारे में देखेंगे तो हम क्या कहते हैं, पूर्वोत्तर की तरफ, पहली थी पूर्वोत्तर की तरफ लुक ईस्ट पॉलिसी है ना, लुक ईस्ट पॉलिसी, और मोदी सरकार ने इसको चेंज करके क्या किया है, act east policy, act east. अब इसको हिंदी में कैसे बोलते हैं मुझे नहीं पता, तो इसी से आप मैनेज करिए, इसको बोलते हैं एक्ट ईस्ट पॉलिसी। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट है हमारा प्रोजेक्ट किराना लॉन्च। ये प्रोजेक्ट किराना क्या है, तो देखिए ये एक मास्टर कार्ड है जिसको कि जारी किसने किया है, तो ये पेमेंट टेक्नोलॉजी कंपनी और यूसेड ने किया है। यूसेड क्या है, United States Agency for International Development. इन दोनों ने मिलकर के इस मास्टर कार्ड को लॉन्च किया है। इससे क्या होगा कि जो महिला उद्यमी हैं, छोटे कारोबार से जुड़ी है, जैसे किराना के किराना की दुकानें होती हैं उनकी। तो इस प्रकार के जो कारोबार से जुड़ी महिला उद्यमी हैं, उनके कारोबार के विस्तार में मदद करने के लिए और उनको एम्पावर यानी सशक्त बनाने के लिए जो है इसको लॉन्च किया गया है। इस प्रोजेक्ट की अवधि देखिए दो साल की है। तो देखिए मास्टर कार्ड और United State Agency for International Cooperation द्वारा शुरू किए गए प्रोजेक्ट किराना को उत्तर प्रदेश के चुनिंदा शहरों में ही अभी जारी किया जाएगा। कौन से चुनिंदा शहर है? तो लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, यहाँ पर जो है इसको शामिल किया जाएगा। कोई अगर यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहा हो तो उसको थोड़ा ध्यान से देख लें। इसके अलावा अलावा इसमें क्या है? तो देखिए, इस प्रोजेक्ट के तहत उन किराना दुकानों पर डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने व फाइनेंशियल इंक्लूजन का दायरा बढ़ाने के अतिरिक्त अतिरिक्त आय के माध्यमों का भी विस्तार किया जाएगा, जिन्हें महिलाएँ संचालित करती हैं। ठीक है? इस कार्य, प्रारंभ में इस कार्यक्रम का लाभ महिला लाभ किराना दुकान चलाने वाली तीन हज़ार महिलाओं को प्राप्त होगा। इसके तहत क्या होगा? वित्तीय साक्षरता के साथ banking, digital payment, savings credit, insurance जैसे विषयों पर भी फोकस किया गया है। ठीक है? नेक्स्ट है डी I P A M का विश्व बैंक के साथ समझौता। दीपम क्या है? तो देखिए ये है, इसका नाम याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए, Department of Investment and Policy Assessment Management. इसने वर्ल्ड बैंक के साथ में एक समझौता किया है। समझौते के तहत ही अपनी सलाहकार परियोजनाओं के तहत डी I P A M को परिसंपत्तियों के मुद्रीकरण के लिए सलाहकारी सेवाएँ देना, देगा। वित्त मंत्रालय द्वारा विश्व बैंक के सलाहकारी प्रोजेक्ट को स्वीकृति दी गई है, जिसका उद्देश्य भारत में मौजूद सार्वजनिक परिसंपत्तियों का मूल्यांकन करना है तथा उनके अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर दिशा निर्देश तैयारी करना है, तैयार करना है। तो ये आप समझ गए होंगे कि जितने भी हमारी जो पब्लिक एसेट्स होते हैं, सार्वजनिक परिसंपत्ति यानी पब्लिक एसेट्स होते हैं, तो उनका इवैल्यूएशन जो है इंटरनेशनल लेवल पर कराना, उनका मूल्यांकन इंटरनेशनल लेवल पर कराना, ये इसका मकसद है। ठीक है। उसके बाद में आप देखिए, पूर्वोत्तर व हिमालयी राज्यों से फल सब्जियों के हवाई परिवहन पर सब्सिडी की घोषणा की है केंद्र सरकार ने। तो जो अधिसूचित यानी कि शेड्यूल्ड यानी कि कुछ जो फिक्स फल और सब्जियाँ हैं भारत के किसी भी स्थान पर पहुँचाने के लिए उन पर 50 परसेंट सब्सिडी सुविधा देने की जो है घोषणा की गई है, और वो भी हवाई परिवहन यानी कि जो है हवाई परिवहन यानी प्लेन वगैरह के द्वारा। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की ओर से जारी विज्ञापन या विज्ञप्ति के अनुसार आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत ये जो ऑपरेशन ग्रीन्स योजना के तहत जो है इस सुविधा को जो है जारी किया गया है। ठीक है, अब नेक्स्ट ही जो है ऑपरेशन ग्रीन्स के बारे में भी है, तो इसको भी पढ़ना है हमें। तो देखिए, इसकी घोषणा 2018-19 के बजट में की गई थी। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, ठीक है, भारत सरकार आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत इसकी घोषणा की गई थी। संशोधित योजना संबंधी दिशा निर्देश 2020 को।
योजना के तहत परिवहन सब्सिडी को इससे पहले किसान रेल पर लागू किया गया था, जो 12 अक्टूबर 2020 से लागू हुई। और प्रावधान क्या है, ऑपरेशन ग्रीन्स के प्रावधान ध्यान रखिएगा कि फलों और सब्जियों को बाजार में परिवहन के माध्यम से भेजने पर कुल लागत का 50% अनुदान यानी ग्रांट जो है वो किसानों के ग्रांट के रूप में किसानों को मिलेगा। इसके साथ ही किसानों के लिए भंडारण शुल्क की लागत को 50% अनुदान की व्यवस्था भी की गई है। तो यही ऑपरेशन ग्रीन्स का जो है मकसद है। ये हालांकि हम सितंबर वाली क्रोनोलॉजी में पढ़ चुके हैं, operation greens, operation tops, tops scheme जो है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। ऐसी सब्जियां जो ख़राब, भाई सब्जियां और फल जो है वो ख़राब हो जाते हैं, तो उनके ट्रांसपोर्ट के लिए जो है सुविधा उपलब्ध कराने के लिए ये योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट है, मंत्रिमंडल ने 10 प्रमुख क्षेत्रों को बढ़ावा देने के लिए पीएलआई यानी कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना को जो है मंजूरी दी है। अब ये क्या चीज़ है, इसको पढ़ लेते हैं। तो देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल यानी कि जो कैबिनेट है उसने भारत की विनिर्माण क्षमताओं यानी मैन्युफैक्चरिंग की जो हमारी कैपेसिटी है और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए यानी एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए फार्मास्यूटिकल दवाओं, auto components, auto components, automobile के जो कंपोनेंट्स होते हैं, गाड़ियों के जो कंपोनेंट्स और ऑटोमोबाइल यानी गाड़ियों सहित या परिवहन की जो सुविधाएं हैं उसके सहित 10 प्रमुख क्षेत्रों के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना की जो है शुरुआत की है। <clears throat> PLI योजना के अंतर्गत आने वाले 10 प्रमुख क्षेत्र आप देख सकते हैं। आप इसमें advance chemistry cell, electronic product उत्पाद, automobile and auto components, pharmaceutical drugs, उच्च जो है खाद्य उत्पाद, उच्च दक्षता और PV modules, white goods, AC और एलईडी, विशिष्ट स्टील, ये सारे 10 प्रोडक्ट्स हैं जिनके ऊपर प्रोडक्ट लिंक जो योजना है उसको चालू किया गया है। तो देखिए, पीएलआई योजना संबंधित मंत्रालयों विभागों द्वारा लागू की जाएगी और यह निर्धारित समग्र वित्तीय सीमाओं के दायरे में होगी। उपयुक्त पीएलआई योजना में स्वीकृत परिव्यय पहले से अधिसूचित पीएलआई योजनाओं के अतिरिक्त होगा, ठीक है। मतलब कहने का मतलब यह है कि जो प्रोडक्ट लिंक्ड जो ये इसकी योजना है, इंसेंटिव है, इसमें पहले से जो है कुछ ग्रांट या फंडिंग दी जाती है, सब्सिडी दी जाती है, ताकि ये ये जो क्षेत्र हैं, जो 10 क्षेत्र हमने पढ़े हैं, इनका और ज़्यादा डेवलपमेंट हो, यहाँ पर प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग जो है वो और ज़्यादा बढ़ सके, ठीक है। नेक्स्ट है, मंत्रिमंडल ने वीजीएफ को जारी रखने और इसके पुनर्गठन को मंजूरी दी है। तो ये वीजीएफ क्या है? देखिए, वीजीएफ होता है वायबिलिटी गैप फंडिंग, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की यानी इकोनॉमिक अफेयर्स समिति ने आधारभूत ढांचे यानी इंफ्रास्ट्रक्चर में सार्वजनिक निजी भागीदारी, ठीक है, पीपी पीपीपी जो बोलते हैं अपन पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की व्यवहारिता व्यवहारिता अंतर वित्त पोषण यानी इंफ्रास्ट्रक्चर वायबिलिटी गैप फंडिंग को जारी रखने हेतु इसके पुनर्गठन को मंजूरी दी है। इसकी समय अवधि को जो है उन्होंने 2024-25 तक और इसकी कुल लागत को जो है इतना करोड़ कर दिया है। इस संशोधित योजना में सामाजिक आधारभूत ढांचे में निजी क्षेत्र की सहभागिता को मुख्य धारा में लाने के लिए दो उपयोजनाओं की शुरुआत भी की गई है।
कौन सी उपयोजना है? यह सामाजिक क्षेत्रों तथा या, यथा अपशिष्ट जल शोधन, अपशिष्ट समझते हैं ना अपन, जो वेस्ट वाटर मैनेजमेंट होता है उसको कहते हैं अपशिष्ट जल शोधन, जलापूर्ति, ठोस कचरा प्रबंधन यानी कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्रों की आवश्यकता को पूरा करना। और दूसरी उपयोजना है निरूपण सामाजिक क्षेत्रों की प्रायोगिक प्रायोगिक परियोजनाओं की को सहायता देगी। ये परियोजनाएँ स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में हो सकेंगी जहाँ कम से कम पचास प्रतिशत संचालन लागत पुनः प्राप्त होती है। तो ऐसी जगहों पर जो है वायबिलिटी गैप फंडिंग होगा। वायबिलिटी गैप फंडिंग का बेसिक मतलब ये होता है वीजीएफ का कि जो है फंडिंग जो है, जैसे प्रोजेक्ट सरकारी होगा लेकिन फंडिंग जो है प्राइवेट जगह से उसको मिलेगी, तो उसको अभी इंक्रीज़ किया गया है, ख़त्म नहीं किया गया है। तो उसके बारे में ये आर्टिकल था। नेक्स्ट है हमारे लिए जनजातीय समुदाय के कल्याण के लिए दो उत्कृष्ट केंद्रों का शुभारंभ। उत्कृष्ट केंद्र क्या होते हैं? Centre of excellence for tribal welfare. ऐसे सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाएंगे, लेकिन किसके लिए? जनजातीय समुदाय के कल्याण के लिए। ठीक है, एक तो देखिए ये किसके सहयोग से शुरू किए जा रहे हैं? तो श्री श्री रविशंकर का आर्ट ऑफ लिविंग है ना, उसके द्वारा जो है इसको शुरू किया जा रहा है और किसके साथ मिलकर? केंद्र के जनजातीय कार्य मंत्रालय के साथ। तो दोनों केंद्र कहाँ बनेंगे? एक तो महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में और दूसरा जो है पंचायती राज्यों को सुदृढ़ बनाने के लिए झारखंड के पाँच जिलों के तीस ग्राम पंचायत और डेढ़ सौ गाँवों को कवर करने के लिए, एक झारखंड में और एक महाराष्ट्र में। यहीं पर तो है सबसे ज़्यादा जनजातीय आबादी है, राजस्थान में भी है, लेकिन ये यहाँ शुरू किया जाएगा। जूट सामग्री से होने वाली पैकिंग के अनिवार्यता संबंधी नियमों के विस्तार को मंजूरी। तो देखिए यहाँ पे क्या है, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति जो है उन्होंने शत प्रतिशत खाद्यान्नों और तीस प्रतिशत चीनी को अनिवार्य रूप से विविध प्रकार के जूट के बोरों में पैक किए जाने को मंजूरी दी है। इसके अतिरिक्त यह भी अनिवार्य किया गया है खाद्यान्नों की पैकिंग के लिए शुरू में दस प्रतिशत जूट बोरों की खरीद जो है जी ई एम पोर्टल पर रिवर्स ऑक्शन के ज़रिए जो है वो की जाएगी। तो ये देखिए जी पी एम क्या है, तो देखिए ये है आपका जूट पैकेजिंग अधिनियम। इसके तहत ये अनिवार्य कर दिया गया है कि जो पैकिंग है, ठीक है, और तीस परसेंट चीनी की पैकिंग है वो आप किस में करेंगे, प्लास्टिक में नहीं करेंगे, आप जूट की बोरियों में करेंगे। सरकार के इस निर्णय से होगा क्या कि देखिए पूर्वोत्तर नॉर्थ ईस्ट जो हम पढ़ते हैं, जहाँ पर आप उड़ीसा, ये सॉरी आसाम है, मेघालय है, इस त्रिपुरा, इस प्रकार के जो राज्य आते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे जो होती है जूट बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो जूट की वो लोग खेती भी करते हैं और जो है ये बोरे वगैरह बनाने का काम भी होता है। तो यहाँ के किसानों को लाभ प्रोवाइड कराने के लिए इन्होंने अनिवार्य कर दिया है कि इन चीज़ों की, कुछ चीज़ों की पैकिंग जो है वो जूट से ही की जानी चाहिए, ठीक है। तो ये आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि इस जूट क्षेत्र क्षेत्र को जो है बढ़ावा देने के लिए, बढ़ावा देने के लिए, विविधीकरण को प्रोत्साहन देने के लिए और पर्यावरण के लिए भी ये बहुत बढ़िया चीज़ है। नेक्स्ट है, एमएसएमई क्रेडिट हेल्थ इंडेक्स ये क्या है? तो देखिए इसका पहला ही संस्करण अभी शुरू हुआ है, इसको जारी किया है सिबिल ने, ठीक है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय की साझेदारी से trans union CIBIL CIBIL trans union CIBIL, ठीक है, और जो है आपका सांख्यिकी और कार्यक्रम मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ जो है स्टैटिस्टिक्स एंड इम्प्लीमेंटेशन, उसके द्वारा जो है इसको जारी किया गया है। मार्च से जून 2020 तक के आंकड़ों पर ये जो है आधारित होगा। ये करेगा क्या देखिए, तो ये एमएसएमई की क्रेडिट हेल्थ को वृद्धि और क्षमता के दो मानक मानदंडों मानक मापदंडों पर जो है ये मापता है। यहाँ देखिए इस इंडेक्स में राज्य स्तर पर पर्याप्त पोर्टफोलियो वाले राज्यों यानी कि तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और राजस्थान शीर्ष स्थान पर हैं। एमएसएमई क्षेत्र में छः करोड़ से अधिक उद्यम शामिल हैं जो भारत की कुल जीडीपी में 29 परसेंट का योगदान करते हैं। यह क्षेत्र भारत के 11 करोड़ से अधिक श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराता है। निजी क्षेत्र के बैंकिंग बैंकों ने विगत दो वर्षों के दौरान एमएसएमई क्षेत्र को 50 प्रतिशत से अधिक ऋण प्रदान किया है। यह पिछले दो वर्षों के दौरान गैर निष्पादित परिसंपत्तियों नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स के स्तर में वृद्धि को दर्शाता है, जिसके परिणाम स्वरूप आर्थिक विकास की की धीमी दर जो है वो प्राप्त हुई है। ठीक है, वित्त मंत्री ने आत्मनिर्भर भारत जो है 3.0 पर उपायों की घोषणा की है। तो आत्मनिर्भर भारत आप जानते हैं, सेल्फ रिलायंट इंडिया, ये एक प्रोग्राम है। तो इसके लिए जो है कई प्रोग्राम्स की उन्होंने घोषणा की है वित्त मंत्री ने। भारत सरकार अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन देने के लिए 12 प्रमुख उपायों की घोषणा 12 नवंबर 2020 को की गई है। इसके तहत इतने करोड़ रुपए की राशि की जो है घोषणा की गई है। आत्मनिर्भर भारत 3.0 के प्रमुख बिंदु क्या क्या हैं ये देख लेते हैं। इस योजना के तहत यदि ईपीएफओ पंजीकृत प्रतिष्ठान ऐसे नए कर्मचारियों को लेते हैं जो पहले पीएफ के लिए रजिस्टर्ड नहीं थे या नौकरी गंवा चुके हैं, उनका मासिक वेतन पंद्रह हज़ार से कम है, तो ये योजना उनके कर्मचारियों को लाभ देगी। यह योजना 1 अक्टूबर 2020 से प्रभावी होकर 30 जून 2021 तक लागू रहेगी। फिर है एमएसएमई उपक्रमों, व्यवसायों, मुद्रा ऋण ऋणदाताओं व व्यक्तिगत ऋणों के लिए आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजनाओं का 31 मार्च 2021 तक विस्तार किया जाएगा। 10 चैंपियन सेक्टरों के लिए एक पॉइंट छियालीस लाख करोड़ की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना शुरू की, की घोषणा की गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के लिए अठारह हजार करोड़ की राशि प्रदान करने की घोषणा की गई है। यह राशि इस वर्ष दिए जा रहे या दिए जा चुके आठ हजार करोड़ के अतिरिक्त होगी। व्यापार सुगमता और सरकारी ठेके से जुड़ी निर्माण व ढांचागत कंपनियों को राहत देते हुए परफॉर्मेंस सिक्योरिटी को पाँच से दस प्रतिशत पाँच से दस प्रतिशत से घटाकर तीन प्रतिशत किया गया है। ठीक है, तो ये सारे जो इनमें है, इसमें एक है राष्ट्रीय जो national investment and infrastructure fund है के डेट प्लेटफॉर्म में 6000 करोड़ इक्विटी के रूप में जो है निवेश किए जाएंगे। गरीब कल्याण योजना के इतने करोड़ का प्रावधान किया गया है।
और एग्जिम बैंक को जो है तीन हज़ार करोड़ का प्रोत्साहन दिया है। कैपिटल इंडस्ट्रियल व्यय के लिए दस हज़ार इतने करोड़ का बजट आवंटन किया गया है। भारतीय कोविड वैक्सीन के शोध और विकास के लिए जैव प्रौद्योगिकी विभाग को नौ हज़ार सॉरी नौ सौ करोड़ का अनुदान देने की घोषणा की गई है। तो ये सारे उपाय जो हैं, ये अभी इन्होंने आत्मनिर्भर भारत थ्री पॉइंट ओ के तहत जो है इन्होंने किए हैं। इतने इंपॉर्टेंट उपाय नहीं है, लेकिन दिमाग में एक बार ध्यान रखिएगा कि भाई क्या क्या है जो है आत्मनिर्भर भारत के तहत किया गया है। ठीक है, कभी सेल्फ रिलायंट इंडिया के बारे में बोलने का या कहीं लिखने का मौका है तो वो थोड़ा ध्यान में रहे कि क्या क्या स्टेप्स जो है गवर्नमेंट इस क्षेत्र में उठा रही है। ठीक है, नेक्स्ट है doing business in India report 2020, ये जो है इसको जारी कौन करता है? यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल। इसको जारी करने की तिथि ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं, 2020 का है ये। तो यूके बिजनेस काउंसिल ने जो है इस एक रिपोर्ट जारी की है। 2015 में ये पहली बार जारी हुई थी और 106 फर्मों के गहन सर्वेक्षण के आधार पर इसने जो है जो भारत में काम कर रही हैं 106 फर्में, उसके आधार पर इसने बताया है। तो देखिए आत्मनिर्भर भारत जो रिपोर्ट के महत्वपूर्ण बिंदु देखिए, जो सेल्फ रिलायंट मिशन है हमारा, ब्रिटेन के व्यवसाय को भारत में अधिक व्यापार प्रदान कर रहा है। सर्वेक्षण में 66 परसेंट फर्मों का मानना है कि भारत में व्यापार करने में आसानी हो रही है। भारत का कारोबार करने का स्कोर जो है वो भी बढ़ा है, ठीक है। महाराष्ट्र लगातार तीसरे वर्ष अधिकतम वृद्धि सुधार वाले राज्यों के रूप में उभरा है। इसके बाद कर्नाटका, दिल्ली, गुजरात और तमिलनाडु का स्थान रहा है। जीएसटी मुद्दे, विदेशी मुद्रा विनिमय, उच्च आयात शुल्क और अंतर्राष्ट्रीय मानकों के साथ संरेखण में कमी भारत में व्यापार करने में प्रमुख समस्याएं रही हैं। तो यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो भारत में व्यापार जो है वो अधिक सुगम हुआ है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट हमारे लिए है कैपिटल गुड्स सेक्टर के विकास हेतु अंतर मंत्रालय एक समिति का गठन किया गया है। तो कैपिटल गुड्स आप जानते ही हैं, ऐसे गुड्स जो कि परमानेंटली जैसे कि मशीन्स होती हैं, बड़ी-बड़ी मशीनरी हम खरीद के लाते हैं, तो ये हमारे लिए कैपिटल गुड्स होते हैं, ठीक है। तो ये 22 सदस्यीय जो है समिति है, इसकी अध्यक्षता भारी उद्योग विभाग के सचिव करेंगे, सचिव यानी कि IAS ऑफिसर करेंगे। इसका उद्देश्य क्या है? कैपिटल गुड्स क्षेत्र को वैश्विक रूप से प्रतिस्पर्धी बनाने के साथ ही विश्व में भारत को एक विनिर्माण केंद्र यानी मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में जो है स्थापित करना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे इकोनॉमिक्स शॉर्ट मॉडल में क्या क्या दे रखा है देखते हैं। एशिया की पहली सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल जो है ये कहाँ पर शुरू की गई है? महाराष्ट्र के परभणी जिले में इसको शुरू किया गया है, ठीक है। इसका नाम है जय भवानी महिला सहकारी कपड़ा मिल। तो ये देखिए यह यह कपड़ा मिल एशिया की पहली सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल बन जाएगी, तो थोड़ा नाम ध्यान रखिएगा।
तो देखिए, रिजर्व बैंक के ट्विटर पर फॉलोअर्स की संख्या दस लाख हो गई है, तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। P M P M F M F M E यानी कि प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises योजना के क्षमता निर्माण घटक घटक को 18 नवंबर को लॉन्च किया गया है। इस क्षमता निर्माण घटक के तहत प्रशिक्षकों को ऑनलाइन मोड के माध्यम से व्याख्यान और प्रदर्शन उपलब्ध जो है वो कराया जाएगा। भारत भारतीय रिजर्व बैंक ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों सहित सभी ऋण देने वाली संस्थाओं को दो करोड़ तक के ऋण के लिए सभी ब्याज योजनाओं पर ब्याज माफी को लागू करने के निर्देश जो है वो दिए हैं। अर्थव्यवस्था को बूस्टअप करने के लिए जो है ये काम किए जाते हैं, ठीक है। अब देखो, राजस्व खुफिया निदेशालय जो है उसने जो है ऑपरेशन कैलिप्सो लॉन्च कर एक ट्रांसनेशनल ड्रग रैकेट का जो है वो भांडाफोड़ किया है। मैं चाहूँगी कि आप जो है ये आपका राजस्व डिपार्टमेंट जो है डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू, इसको कहेंगे डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू, इसके बारे में पढ़ें। अभी इसने जो है एक ईपीएफओ वाला एग्ज़ाम भी निकाला है, तो इसके बारे में आप पढ़ें, ठीक है। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराने के लिए डोर स्टेप सेवा की जो है वो शुरुआत की गई है। ये कोई बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो तो उनके लिए काम की चीज़ है, उसमें पूछा जाएगा। अपने आरपीएससी और IAS में तो नहीं पूछा जाता है, तो इस प्रकार की चीज़ें। हम्म। केंद्रीय पोत परिवहन राज्य मंत्री ने मनसुख मंडाविया ने जो है वी ओ चिदम्बरनार बंदरगाह में डायरेक्ट पोर्ट एंट्री सुविधा का जो है वो उद्घाटन किया है, थोड़ा ही ध्यान रखेंगे। लोकल फॉर वोकल, ये तो कितनी बार पढ़ चुके हैं, जो प्रधानमंत्री ने कहा था, ठीक है। दिवाली के अवसर पर जो है लोकल फॉर वोकल जो है होने की ज़रूरत है, vocal for local I think है ना, तो वो होने की ज़रूरत है, तो ये ठीक है। भारत सरकार ने विवाद से विश्वास योजना के तहत लंबित प्रत्यक्ष कर मामलों का निपटान करने हेतु भुगतान करने की समय सीमा को और बढ़ा दिया गया है। अर्थ अब है आर्थिक मासिक समसामयिकी, इसके प्रश्न आप खुद हैंडल कीजिएगा। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप ज़रूर से मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। देखिए, आज का जो हमने आर्थिक परिदृश्य पढ़ा है उसके अंदर कुछ ऐसी कोई योजनाएँ या फिर कुछ ऐसी स्ट्राइकिंग चीज़ तो है नहीं, तो हमने इसको क्यों पढ़ा है? तो देखिए, पढ़ने का कारण ये है कि आर्थिक जो गतिविधियाँ होती हैं उनको जैसे जैसे आप निगाह से निकालते जाएंगे, एक बार आपके दिमाग में फीड होती जाएंगी, फिर आपको अर्थव्यवस्था से इतना डर नहीं लगेगा। आप पढ़ेंगे पहले उसको कि आखिरकार इसमें है क्या, ठीक है, और फिर धीरे धीरे आपको अपनी काम की चीज़ें भी उसमें से मिलने लगेगी, ठीक है। तो नेक्स्ट अब हम जो पढ़ेंगे वो हमारा प्रादेशिक परिदृश्य होगा, तो इसका वीडियो हम कल अपलोड करेंगे। और जितने भी वीडियोज़ हैं, अगर आपको उनमें आ, कोई भी आपका प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर से बताइएगा, आपके फीडबैक का हमेशा इंतज़ार रहेगा। So thank you very much, all the very best, पढ़ते रहिए।